Students, good morning. Myself Janvi Ram Kabir, your LKG teacher. So students, आज का हमारा सब्जेक्ट है हिंदी और हिंदी में अभी हम क्या सीख रहे हैं? वर्ण। ओके, तो आज हम कौन सा वर्ण सीखेंगे? वर्ण ई। इसके पहले हमने कौन कौन से वर्ण सीख लिए? वर्ण अ, आ, ई एंड आज हम और एक ई सीखेंगे। Okay, so let's start. So first of all students, take out your Hindi CW book and open your book. Page number 1313, जिसमें है वर्ण ई। आज हम इसी पेज में अपना वर्क करेंगे। सो, आपको भी मेरे साथ ये वर्क करना है। Okay students, so take out pencil and eraser. So let's start. So सबसे पहले स्टूडेंट्स यहाँ पे देखो मैंने कौन सा अभी वर्ण बोला? वर्ण ई। ई से क्या होता है? ई से एक, ई से एक। तो चलो अभी हम स्टार्ट करते हैं और आपको मेरे साथ ये बोलना भी है और लिखना भी है। तो देखो यहाँ पे आपको ऐसे बॉक्स दिए गए हैं, उसमें ऐसे डॉट्स भी दिए गए हैं। आपको क्या करना है? ओनली ये डॉट्स को आपको ट्रेस करना है। ओके, तो अच्छे से ट्रेस करना है। तो देखो हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमें बनानी है, यहाँ पे स्टैंडिंग लाइन, then curves, और यहाँ पे हमें बनाना है अगेन कर्व्स, और यहाँ पे करनी है स्लीपिंग लाइन एंड then उसके ऊपर फिर से कर्व्स। ओके, तो ये क्या बना? ई। ई से एक, ई से एक। नेक्स्ट फिर से करेंगे standing line, then curves, then यहाँ पे टर्न करके अगेन कर्व्स एंड यहाँ पे स्लीपिंग लाइन एंड then यहाँ पे करने कर्व्स। स्लीपिंग लाइन के ऊपर आपको और एक कर्व्स करना है, ये आपको भूलना नहीं है। ओके, ई से एक। फिर से अभी अभी मैं आपको स्लो करके दिखाती हूँ, ठीक है। स्टैंडिंग लाइन, then यहाँ पे आएगा कर्व्स, किया, वेरी गुड। नाउ यहाँ पे टर्न करके अगेन कर्व्स एंड यहाँ पे करनी है हमें sleeping line and sleeping line के बाद कंपलसरी यहाँ पे करना है कर्व्स। ई से एक, Now next आपको अच्छे से इसके ऊपर ऐसे ट्रेस करना है और ये ये जो कर्व्स है ना वो आपको भूलना नहीं है। चलो again standing line, curves, again curves, sleeping line and curves. ये को, कौन सा वर्ण बना? वर्ण ई। ई से क्या होता है? ईख। ई से ईख। Now repeat, standing line, curves, again curves, sleeping line and curves. ई से ईख। यहाँ पे पहले करनी है स्टैंडिंग लाइन, then यहाँ पे बड़ा सा ऐसे कर्व्स, फिर करना है यहाँ पे टर्न करके अगेन कर्व्स एंड यहाँ पे स्लीपिंग लाइन एंड then यहाँ पे ऊपर कर्व्स। तो ई से क्या बोला था मैंने? यस, वेरी गुड, इक। ई से इक। Now again आपको ऐसे पहले आप थोड़े से ये जो वर्ण ई है वो स्लोली स्लोली लिख लो, फिर आपको आइडिया आ जाए उसके बाद आप ऐसे जल्दी से बिना पेंसिल उठाए भी ऐसे लिख सकते हो। ओके, देखो ऐसे। तो इससे क्या होता है? ई से इक, ये भी आपको बोलते ही जाना है। नाउ अगर देखो स्टूडेंट्स आप इतना बड़ा करोगे और फिर यहाँ पे लाइन के बाहर चला जाएगा, या तो ये ऐसे इतना बड़ा करोगे तो ये रोंग होगा, क्योंकि ये कितना डर्टी वर्क है, हमें बिल्कुल भी डर्टी वर्क नहीं करना है। ओके, अगर आपको गलती से भी डर्टी वर्क हो जाए तो आप पेंसिल से ही लिख रहे हो, इरेज कर देना और फिर बाद में कर लेना। तो चलो हमें ऐसे ही बिल्कुल परफेक्ट बनाना है और अच्छे से अपना वर्क कंप्लीट करना है। ई से एक, ई से एक। Now next and last. और मैंने आपको बोला ही है कि सभी वर्णों की एक मेथड होती है कि वो वहां से ही स्टार्ट होता है। तो यहाँ से हमें स्टार्ट करना है स्टैंडिंग लाइन से और फिर हमें करना है कर्व्स एंड यहाँ पे टर्न लेके अगेन कर्व्स एंड यहाँ पे स्लीपिंग लाइन कंपलसरी हिंदी में होती ही है, चाहे वो शब्द हो या भी वर्ण हो। ओके, और यहाँ पे हमें करना है कर्व्स। ई से ईक, ई से ईक। ओके, तो स्टूडेंट देखो हमने कितने सारे वर्ण ई बना लिए। अभी इसी तरह से नीचे की लाइन में आपको ऐसे ही परफेक्ट वर्क करना है। ओके, तो चलो इसकी थोड़ी सी और प्रैक्टिस कर लेते हैं, तो आपको थोड़ा सा होमवर्क करना पड़ेगा। तो चलो students, take out your Hindi H W book and open your book page number one three thirteen. जो हमने सी डब्ल्यू में किया वही सेम वर्क हमें एच डब्ल्यू की बुक में करना है। तो अच्छे से अपना वर्क करना। Thank you.